Hello friends, welcome to our new video of Vodafone Idea Limited. Friends, Vodafone Idea से एक इंपॉर्टेंट अपडेट आया है जो आप लोगों के साथ क्विकली शेयर करूंगा। फ्रेंड्स, दो हमें आज का सेशन ग्रीन में चलता हुआ नजर आ रहा है, बट ये जो अपडेट है ये इतने अच्छे नहीं है। But at the end of the video कुछ और पॉजिटिव अपडेट और पॉजिटिव चीज़ें भी मैं Vodafone Idea के बारे में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके लिए स्टे ट्यून और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, because ऐसे पेनी स्टॉक आपको हमारे चैनल के थ्रू मल्टीपल टाइम्स और अलग-अलग पेनी स्टॉक्स देखने को मिलेंगे जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एनालिसिस में। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला बजट से एक न्यूज़ आया फ्रेंड्स, जो कि Vodafone Idea के लिए पर्टिकुलरली हम बोलेंगे इतना अच्छा नहीं है, because Vodafone Idea जो है अभी फाइनेंशियल स्ट्रेस में चल रही है। अभी four G five G service को स्ट्रेंथन करने के लिए उनकी इक्विटीज़ डाइल्यूट कर रही है, काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रही है वो, काफ़ी अच्छे से उनका इक्विटी डाइल्यूट करके जो उनके वेंडर्स है उनको पैसा प्रोवाइड कर रही है और सेटअप भी कर रही है। बट कहीं ना कहीं गवर्नमेंट से कुछ सपोर्ट वो एक्सपेक्ट करते हैं। बट यहाँ पे देखिए क्या हुआ, telecom infra stock plunges as government hike import duty by 5% on telecom gear. अब टेलीकॉम गियर सबसे ज़्यादा लगने वाले हैं इनको four G and five G में, और उसी के लिए जो लास्ट वीडियो था हमारा उसमें हमने कवर किया था तो किस तरीके से नोकिया और जो दूसरे गियर प्रोवाइडर्स है उनको जो है इक्विटी के तौर पे जो है Vodafone Idea की तरफ से पैसा दिया गया। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो उन्हीं इंपोर्ट्स के ऊपर यहाँ पे ड्यूटी बाय 5% यहाँ पे गवर्नमेंट ने बढ़ा दी है। अब ये ड्यूटी जब इक्विपमेंट्स पे बढ़ा दी गई है जो टेलीकॉम गियर्स के है, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत ट्रबल और देखने को मिल सकता है हमें Vodafone Idea में, और ये थोड़ा सा नेगेटिव न्यूज़ लगा मुझे। उसके बाद हम दूसरा अपडेट अगर देखेंगे तो बजट से ही रिलेटेड है, जहाँ पे गवर्नमेंट ने जो है बीएसएनएल को स्ट्रेंथन करने के लिए जो है टेलीकॉम बजट अलॉट किया। 1 लाख करोड़ से भी ऊपर का ये बजट था, जहाँ पे बीएसएनएल को एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ऑलमोस्ट उसमें से 82,916 करोड़ तक का जो है बजट अलॉट हो जाएगा, यानी यूज़ करने को मिल जाएगा। अभी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये अगर हम इंडियन, अ, पब्लिक की बात करेंगे तो उनके हिसाब से काफ़ी अच्छा डिसीजन है गवर्नमेंट का, because अगर यहाँ पे टेलीकॉम सेक्टर में आप देखोगे तो Vodafone Idea हो या बाकी जो कंपनीज हो, जियो और एयरटेल, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा टैरिफ हाइक्स उनकी जो है रिसेंटली बढ़ा दी है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मेनली जियो एंड एयरटेल की ही डियोपोली चल रही है, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा प्राइजेस जो है रिचार्जेस के वो बढ़ चुके हैं। और ये गवर्नमेंट का मूव जो है वो डेफिनेटली कुछ ना कुछ कस्टमर बेस जो है बीएसएनएल के साथ जोड़ेगा। जब से बीएसएनएल के अपडेट्स आए हैं बहुत सारे यूजर्स जो है as per the dot report वो बीएसएनएल में माइग्रेट होना भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो उसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं हमें बाकी शेयरों में देखने को मिलेगा। तो यही इंपॉर्टेंट अपडेट था फ्रेंड्स Vodafone Idea से रिलेटेड, जो मुझे नेगेटिव लगे थे थोड़े। अब हम पॉजिटिव अपडेट्स की तरफ मूव करते हैं। तो सबसे पॉजिटिव अपडेट जो लगा मुझे ओवरऑल फ्रेंड्स वो है यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ, यहाँ पे आप देखिए प्रमोटर ग्रुप का ट्रेंड देखिए, जहाँ पे भी उनको इक्विटी जो है देनी पड़ती है उनके वेंडर्स को हो या गवर्नमेंट को हो, हम देखते हैं कि all of a sudden equity का जो परसेंटेज है वो ड्रॉप होता है। जैसे गवर्नमेंट को कुछ दिया, नोकिया को कुछ दिया, हाँ, और जो दूसरे गेट प्रोवाइडर है उनको कुछ इक्विटी दिया। तो वहाँ पे आप देखिए शार्पली अप्रैल मार्च में हमें मार्च में गिरावट देखने को मिली, फिर अप्रैल में गिरावट देखने को मिली प्रमोटर के होल्डिंग में। वो एक्सपेक्टेड था बिकॉज इक्विटी के तौर पे वो पेमेंट कर रहे हैं उनके वेंडर्स को। बट इमीडिएटली मई और जून में क्या हुआ देखिए, month on month basis 36.87% holding हो चुकी थी और उसके बाद मई में 38.17 और अभी जून में भी 38.17। इट मीन्स अगर आप देखोगे तो जब भी कभी पिछला भी ट्रेंड मैंने दिखाया है, आप कोई भी मेरा वीडियो देख सकते हो, प्रमोटर ग्रुप जब भी किसी को जो है कुछ शेयर अलॉट करता है उसके नेक्स्ट क्वार्टर में, नेक्स्ट मंथ्स में जो है बाय करना स्टार्ट कर देता है। तो वोडाफोन ओपन मार्केट्स हो या बल्क ऑर्डर में हो, यहाँ पे बाइंग तो कर रहा है, यानी इक्विटीज़ को वो वैल्यू दे रहा है, उनको पता है आगे जाके ये इक्विटीज़ उनको बहुत काम आने वाली है। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स सेम चीज़ एफ I S के बारे में। एफ I S भी देखिए आप, मार्च में सिर्फ 1.98% का होल्डिंग था, जिसको बढ़ा के अप्रैल में उन्होंने 11.39% कर दिया, जो कि काफ़ी एग्रेसिव बाइंग था। मई में देखिए 12.13% कर दिया और अभी सबसे ज़्यादा जून क्वार्टर में 12.67% का होल्डिंग इनका बढ़ चुका है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो मोर देन 600% से भी ज़्यादा का बाइंग इन्होंने किया है पिछले तीन मंथ्स में। तो यहाँ पे ये दिखाता है कि कितना ज़्यादा ट्रस्ट जो है या होप्स जो है Vodafone Idea को लेके मार्केट में है। अब हम बात करेंगे म्यूचुअल फंड्स की, तो म्यूचुअल फंड्स भी पीछे नहीं है। 1.7879% से बढ़ा के होल्डिंग उन्होंने मई में कर दी थी 4.75 और जून में उन्होंने होल्डिंग बढ़ा के कर दी 6.79। अब देखिए प्रमोटर ग्रुप बाइंग कर रहा है, म्यूचुअल फंड्स बाइंग कर रहा है, एफ I S buying कर रहा है काफ़ी aggressively. It means D I S और रिटेल इन्वेस्टर डेफिनेटली इन दोनों में से कहीं पे जो है सेलिंग हो रही है। तो देखिए यस, डी I S की बात करेंगे तो 1.43% से उनकी होल्डिंग अभी 0.68% है, मतलब half of the stocks almost इन्होंने बेच दिए। अब रिटेल इन्वेस्टर्स की बात अगर हम करेंगे तो अदर पार्टीज के पास 37.14% का होल्डिंग था अप्रैल में और रिटेल इन्वेस्टर्स के पास था 11.38। आगे अगर आप देखोगे तो रिटेल इन्वेस्टर्स हमें ऑलमोस्ट हाफ होते हुए नजर आए, जहां पे लेटेस्ट काउंट के हिसाब से जून के 5.57% का होल्डिंग रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है, 36.11% का होल्डिंग अदर इन्वेस्टर्स के पास है। यानी अदर इन्वेस्टर्स काफ़ी स्टेडीली और स्लोली बेच रहे हैं, बट रिटेल इन्वेस्टर थोड़ा पैनिक हो जाते हैं और काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है स्टॉक्स ऑफलोड कर देते हैं। तो उसी वजह से यहाँ पे जो प्रमोटर ग्रुप है, म्यूचुअल फंड्स हो या एफ I S हो, उनको अच्छे खासे स्टॉक बाय करने का मौका मिल रहा है। यानी बाइंग काफ़ी अच्छे से हो रही है Vodafone Idea में, यानी यहाँ पे कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में एक अच्छा गेन दे सकता है ऐसा मार्केट को लग रहा है Vodafone Idea के बारे में, और इसीलिए इतनी हेवीली बाइंग की जा रही है। तो यही अपडेट थे फ्रेंड्स Vodafone Idea के बारे में। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन जो है हेल्पफुल लगे। प्लीज़ आपने किस प्राइस रेंज में Vodafone Idea का शेयर बाय किया है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thank you.